दूस्तों मैं अक्सर देखता हूँ कि बहुत सारे तलावले, in fact majority तलावले, 90 से 95 परसंट लोग ये गलती करते हैं और फिर सोचते हैं कि पानी तो साफ है, फिर मशलियां क्यों मरने लग गई? पानी तो हमने अभी कुछ दिनों पहले चेंज किया था, कभी-कभी जब मशलियां मरने लगती है, तब लोग जल्दी से पानी चेंज करने लगते हैं, और सोचते हैं कि मरना बंद हो जाएगा, पर मरना बंद नहीं होता, और जब आँखे खुलती है, तब तक आदी से ज़् पिड़ वाले में एक बार फिर से स्वागत करता हूं, जब हम पॉंड से पानी बाहर निकालते हैं तो एक छोटी सी मिश्टेक करते हैं, जिस तरफ हमारी नदी होती है, या जो वाटर सोर्स होता है, हम वहीं से पानी लेते हैं, और वहीं उसके बाजु वाली साइट से पा बाल भी रहे है, बाकी का जो दूसरा कोना होता है, वो बहुत दूर होता है, अब वहां तक पाइप कौन डालेगा, हमें तो पैसे बचाने हैं, पानी जब एक तरफ से डालो और दूसरी तरफ से निकालोगे, तो दोनों कोने सेम साइट के नहीं होने चाहिए, ओपोजिट नहीं होती, बड़ी मिश्टेक दूसरी होती है, के हम समझते हैं, के हमने पानी चेंच कर दिया, पर गंदगी, गंदगी का क्या, वो तो नीचे ही रह जाती है, क्योंकि हम जो पंप या इंजन यूज़ करते है, वो वाटर पंप होता है, वो सलच्ष पंप नहीं होता, जि actually sludge pump जो होता है वो बहुत महेंगा होता है 1,65,000 के उपर इसकी range स्टार्ट होती है वो बहुत महेंगा होता है और जो ऐसे जो sludge pump में आपको बता रहा हूँ न ये गंदगी और जम्मे हुए sludge को नीचे से खीच सकता है sludge pump जो होता है वो size में भी बड़ा होता है उसको एक तलाव से दूसरे तलाव यानि कि समझो आपका pond number 1 से pond number 2 ले जाने के लिए ट्रॉली की जरूरत पड़ती है और उसकी जो ट्रॉली होती है वो भी 20,000 रुपे की एक ट्रॉली आती है तलाव वाले जो pumps या engine यूज़ करते है न वो सिर्फ पानी खीचता है और पानी के साथ जो 33 वी light weight गंदगी होती है न वो सिर्फ उसको लेता है नीचे जमीवी heavy गंदगी को वो नहीं खीच सकता और जो pumps 20,000 या 30,000 वाले जो आते है न जो हम लोग तलाव पे यूज़ करते है अगर ज्यादा गंदगी उस pump में चली गई तो वो pump खोधी बंद हो जाएगा दूसरी एक और mistake ये होती है कि पानी निकालने के लिए हम हमेशा वहाँ pump लगाते है या वहाँ engine लगाते हैं जहां हमें पानी बाहर फेकना होता है पर दूसरे कोने का क्या? मान लो आपका तलाव एक एकर या आधे एकर का है तो आपने एक कोने से पानी खीचा और सिर्फ वहाँ का पानी बाहर फेका ऐसे pumps सिर्फ पानी ले सकते हैं जहां लगाए गए हो वहाँ के नीचे की गंदगी भी नहीं खीच सकते तो अगर तलाव आदे एकर का है या एक एकर का है तो दूसरे तीन कोनो कोई गंदगी ये pumps कैसे खीच सकते हैं जब आप ऐसे pumps यूज़ करते हो तो उसमें जाने वाला पानी आपको काला और गंदा नजर आएगा पर उसमें सिर्फ soft, lightweight sludge होता है जो या तो पानी में घुल गया है या फिर पानी में तेर रहा है उसमें वो sludge नहीं जाएगा जो नीचे जम के बेटा हुआ है और जो नीचे जम के बेटा हुआ sludge है न वो हमारी मशलियों को नुकसान पोचाता है toxic gases वहीं से निकलती है और इसी toxic gases की वज़ा से मशलियां मरती है पानी चेंज करने के बाद भी ammonia जादा रहता है phb control में नहीं आता harmful bacteria का गड़ जो होता है न वो वहीं नीचे जम हुए sludge में होता है दूसरे एक वीडियो में मैंने आपको एक और प्रॉब्लम बताया था कि जब नदी से पानी लेते है तो वो प्यॉर नहीं होता रास्ते में नदी के रास्ते में कोई न कोई chemical factory होगी कोई industry होगी कोई गाओं होगा कोई picnic spot होगा जहां पर लोग आते होंगे नहाते होंगे गाएं भैसों को निलाते होंगे इसके रावा कपड़ित होते होंगे बहुत सी गंदगी बहुत से waste matter और unwanted चीजे नदी में डाली जाती है एक और बड़ी problem बताया था मैंने आपको कि जहां बहुत सारे तलावाले होते हैं एक साथ बहुत से आगे पीछे तलावाले होते हैं बाजू बाजू में वहां दूसरे तलावाला पहले तलावाले का गंदा पानी लेता है तीसरे तलाव वाला पहले और दूसरे तलाव वाले का फेका हुआ गंदा पानी लेता है और जहां बहुत सारे तलाव होते हैं तो पता नहीं लोग एक दूसरे का कितने लोगों का इस्तिमाल किया हुआ कितने तलाव में इस्तिमाल किया हुआ गंदा पानी और फेकावा पानी लेते हैं और सोचते हैं कि साफ पानी ले रहे हैं इसलिए हमेशा नदी के पानी का भी treatment करना चाहिए ऐसा नहीं है कि आपने पानी बदल दिया तो मचलियां सेफ हो गई मचलियों को सेफ रखने के घंक यू कर दो